नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का। दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ आज वयस्क आबादी के सदस्यों को भी रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग, विकलांग व्यक्ति इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन आपके सामने समस्याओं का अंबार है कि आप जब मुर्गी पालन के व्यवसाय में लाखों का मुनाफा कमाने की कोशिश करते हो तो आधुनिक तंत्र का कभी इस्तेमाल नहीं करते हो। छोटी छोटी बातों को यहां पर आपको ध्यान में रखना होगा तो ही आप इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर पाओगे। तो ऐसी परिस्थितियों में समस्या क्या है आपकी कि आपकी देसी मुर्गियां जो है उनका वजन नहीं बढ़ता है। जब मैं बाहरी फीड लाता हूं तो सर जी वजन बढ़ जाता है, लेकिन घर का फीड देने के साथ ही वजन घट जाता है। फिर ऐसे में बताइए कि जब बाहरी फीड लाऊंगा तो वहां पर खर्चा बढ़ेगा, जब घर का फीड दूंगा तो घर के फीड से तो बहुत सारी दिक्कतें हैं कि एक तो खर्चा थोड़ा घटेगा लेकिन वजन ही नहीं बढ़ेगा तो मुनाफा काहे से होगा। तो ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आपकी दिक्कतों को दूर करने वाला वीडियो लाया हूं। आपके घर में जो आटा होता है ना दोस्तों, हाँ, उस आटे का इस्तेमाल करके आप 100% अपनी मुर्गियों का, मुर्गों का और चूजों का वजन बढ़ा सकते हो। क्या सच है बात? तो 100% सच है दोस्तों, आपको गलत लगता होगा, लेकिन आज आपको ऐसी तरकीब बताऊंगा कि जिस माध्यम से एक तरफ फीड का खर्चा भी नहीं बढ़ेगा तो दूसरी तरफ हमारी मुर्गियों का वजन 100% बढ़ेगा। फिर ऐसी परिस्थितियों में हमें देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में आटे का इस्तेमाल कब करना है, आटे का इस्तेमाल किस प्रकार से करना है और आटे का इस्तेमाल कितना करना है, जब तक यह बातें समझ में नहीं आएगी तब तक मेरा कोई भी मुर्गी पालक भाई इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर नहीं पाएगा।
लेकिन दोस्तों हम एक फैमिली है, इंडियन मुर्गी पालन चैनल मेरा अगर होगा तो भी इस पर आपका उतना ही अधिकार है, इसलिए मेरा कर्तव्य है कि कर्तव्य का निर्वहन किया जाए और आपकी हर समस्या का जवाब देना अनिवार्य है। इसीलिए दोस्तों मैं आपको यहां पर जवाब दूंगा कि आप घर पर ही आटे का इस्तेमाल करते हुए फीड का खर्चा न बढ़ते हुए किस प्रकार से मुर्गियों का वजन बढ़ा सकते हो। लेकिन इसके लिए करना क्या पड़ेगा, यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखना होगा। एक भी बात स्किप हो गई तो आपकी मुर्गियों का वजन नहीं बढ़ेगा, बाद में आप मुझे दोष देते बैठोगे। इसलिए शुरुआत से लेकर अंत तक वीडियो देख लीजिए, पसंद आ जाए तो जरूर लाइक कर दीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। लिंक को शेयर कर, करने के बाद दोस्तों हर एक के पास वीडियो पहुंचेगा तो हर एक का वहां पर फायदा होगा, जिससे आपके माध्यम से समाज सेवा हो जाएगी। और रही बात सब्सक्राइब की, तो दोस्तों हर एक किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं, दोस्तों आप सभी को मैंने अपना माना है और मानता ही रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहां पर दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए और उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का, दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। लेकिन देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में सबसे बड़ी दिक्कत है कि मुर्गी का, मुर्गे का, चूजों का वजन नहीं बढ़ रहा है। बाहर का फीड दे तो वजन तो बढ़ेगा लेकिन खर्चा जो है ज्यादा होगा, आमदनी अट्ठन्नी खर्चा रुपया हो रहा है। और घर का फीड भी दे तो भी वैसा ही हो रहा है कि खर्चा घट रहा है लेकिन वजन घट रहा है, ऐसे में भी घाटे का सौदा है। तो ऐसा कौन सा एक उपाय बताइए सर जी कि जिस माध्यम से सांप भी मरे और लाठी भी ना टूटे। तो देखिए दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात कि वजन है बढ़ाना तो करना क्या होगा, घरगुती उपाय करना होगा, घर पर का उपाय करना होगा। तो इस उपाय का नाम है दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में आटे का इस्तेमाल। हाँ दोस्तों, आटे का इस्तेमाल करके आप 100% मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में क्रांति ला सकते हो और वजन भी बढ़ा सकते हो। और यह वजन बढ़ाते हुए मुर्गियों का अंडों का उत्पादन भी नहीं घटेगा, देख लीजिए। फिर आटे का इस्तेमाल करने के लिए कौन सा आटे का आटा लगेगा, गेहूं का लगेगा, ज्वार का लगेगा, बाजरे का लगेगा, मकाई का लगेगा, किसका लगेगा?
तो आटा गेहूं का हो, चावल का हो, ज्वार का हो, मकाई का हो, बाजरे का हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, आपका जो आटा मिल मालिक वाला दोस्त होगा उसके पास जाइए, जो नीचे गिरा हुआ आटा होगा उसको उठाइए, कुछ पैसे मांगे तो दे दीजिए, दिक्कत की कोई बात नहीं है, फ्री में कुछ भी नहीं मिलता है दोस्तों। लाने के बाद उसको साफ सूफ कर लीजिए दोस्तों, यानी उसके अंदर कुछ दिक्कतें हो तो उसको निकाल फेंकिए और उसके बाद ऐसा छान छून कर उसको अच्छा कर दीजिए दोस्तों। और उसके बाद क्या करना है, हमें इसका इस्तेमाल करना है। लेकिन क्या डायरेक्टली हमें देना है? आपको लगेगा कि आज ही मैंने उसको खिलाया तो मुझे कल ही वजन बढ़कर मिलेगा, ऐसा नहीं होता है दोस्तों। ऐसी परिस्थितियों में आपको क्या करना है, 10 किलो आटा लेना है दोस्तों। उसमें आपको दूसरी बात क्या करनी है कि अड़ोस पड़ोस में घूम फिरकर जो अंडा आमलेट के दुकान होते हैं वहां पर जाके जो ऊपर के कवच होते हैं अंडों को, जिसे हम वहां पर फेंक देते हैं दोस्तों, तो उन कवच को लाना है दोस्तों, उस कवर को लाना है। और लाने के बाद दोस्त, जिसे छिलका कहते हैं हम, लाना है, साफ करना है और बारीक उसे पीसना है, बारीक पीसना है दोस्तों, यानी कि इतना बारीक करो, इतना बारीक करो जैसे आटा ही बन जाए। और ये कितना लेना है दोस्तों, तो सिर्फ 1 किलो, यानी 10 किलो आटे में 1 किलो यहां पर इस अंडे के छिलकों को, कवर को मिलाना है। और उसके बाद क्या करना है दोस्तों, उसके बाद हमें 2 किलो सुक्कड़ लानी है। जो मछली की वेस्टेज होती है, बारीक बारीक मछलियां होती है जिसे सुक्कड़ कहा जाता है, ये सूखी होती है, बारीक होती है, लाना है, पिसना है, अंदर डालना है। कितना लाना है दोस्तों, तो 10 किलो के लिए, यानी 10 किलो आटे के लिए 2 किलो, बस आपके लिए इतना काफी है। 10 किलो आटा, 1 किलो अंडों का बारीक पिसा हुआ छिलकों का वहां पर मिश्रण, और साथ ही में 2 किलो सुक्कड़, ये भी पीसी हुई, सभी को इकट्ठा करना है, मिलाना है, मिलाना है, मिलाना है। और उसके बाद दोस्तों उसके अंदर जितना आपको टेस्ट चाहिए उतना ही दोस्तों नमक डालिए, आवश्यकता के अनुसार उसमें पानी डालिए और 2 छटाक यानी दोस्तों 100 एम एल नहीं तो 100 ग्राम आप सोयाबीन, सूरजमुखी नहीं तो वहां पर दूसरा कोई भी वहां पर जो है खाद्य तेल इस्तेमाल कीजिए सिवाय पाम तेल के। तो इस मिश्रण को मिला देना है दोस्तों। अब इस सभी को मिला देने के बाद एक जान करना है, एक जान करना है। उसके बाद ऐसा पीस पीस कर, पीस पीस कर ऐसा आपने कर दिया। उसके बाद ऐसे छोटे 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 गोले बनाने हैं और मुर्गियों के सामने रख देना है। फिर एक मुर्गी को कितना डालना है दोस्तों, ये तो सवाल रही रही गया ना। तो आपको बताता हूं, मुर्गी हो या मुर्गा हो, उनको प्रति मुर्गी और प्रति मुर्गा प्रतिदिन 30 ग्राम देना है। यानी कि आपके पास एक मुर्गी होगी तो 30 ग्राम, 10 होगी तो 300 ग्राम और 100 होगी तो आपको यहां पर 3000 ग्राम यानी 3 किलो इस्तेमाल करना है।
और छोटे चीज़ों की बात है तो एक माह के ऊपर के ही चूज़ों को दीजिए, एक माह के नीचे के चूज़ों को मत दीजिए। तो एक माह के ऊपर के चूज़ों को आप 10 ग्राम प्रति चूज़ा दे सकते हो, यानी कि 100 चूज़े हो तो आप एक किलो के दरमियान इस्तेमाल कर सकते हो, 50 चूज़ों के लिए आधा किलो। इस हिसाब से कैलकुलेशन आप कर सकते हो। इस हिसाब से यदि आप दोस्तों यह फीड दोगे तो एक तरफ आपका फीड का खर्चा लगभग लगभग जीरो हो जाएगा, तो दूसरी तरफ आपकी जो मुर्गी होगी, मुर्गा होगा, उनका वजन 15 दिनों के दरमियान बढ़ता हुआ दिखाई देगा और मुर्गियों का अंडों का उत्पादन 100% नहीं घटेगा। और जो छोटे छोटे चूजे हैं ना, उनका भी वजन बढ़ जाएगा। इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। लेकिन प्रतिदिन प्रति मुर्गी 30 ग्राम और प्रतिदिन प्रति चूजा एक माह का ऊपर का हो तो 10 ग्राम इतना ही दीजिए। एक माह के नीचे के चूजों को हमें यहां पर आटे का इस्तेमाल नहीं करना है। कितनी आसान थी दोस्तों संकल्पना। और दोस्तों हमारा कैसा है कि बगल में छुरी गांव में ढिंडोरा, हमारे पास उपाय होते हैं लेकिन मालूमात नहीं होती है। और इसी को दूर करने के लिए मैं ऑनलाइन बैचेस चला रहा हूं, बहुत बढ़िया रिस्पांस मिल रहा है। यदि आपको भी मेरे साथ जुड़कर लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो आप भी जुड़ सकते हो मेरे साथ। जुड़ने का है आसान तरीका, संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। सिर्फ पांच सौ रुपए के मासिक शुल्क पर देता रहूंगा आपको सदैव मार्गदर्शन, जिस माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से आपको कोई भी वंचित नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों यदि आपको 500 का यहाँ पर मेगा प्रोजेक्ट का ग्रुप जो ज्वाइन करना है तो आप कृपया यहाँ पर संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। और दूसरी रही बात दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आपको, आपके लिए मैंने आपको मदद हो इसलिए इंडियन मुर्गी पालन नाम से व्हाट्सएप ग्रुप भी चालू कर दिया है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर जाके टच कर दीजिए और ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलती रहेंगी। यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो के बारे में कोई शिकायतें हो या मुर्गी पालन के बारे में कुछ बातें और पूछनी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, आने वाले वीडियो के माध्यम से जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो मिलता रहेगा। कोई कहता है कि शेयर कैसे करें तो personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इनका इस्तेमाल करते हुए शेयर करें। और मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर इतनी ही विनती है कि आप सभी को तो मैंने अपना माना है और मानता ही रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहाँ पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल इंडियन किसान पर आपको मिलता रहूंगा। इंडियन किसान और इंडियन मुर्गी पालन दोनों पे मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।